वाव तुम भी हूँ सोचाता प्रपोस माणूंगा क्या सोचाता क्या निकली यार क्या दा व्यां तो देसे अरी ये देख यार ग्यांदे पैर यार पांदे विए क्या सुचाता क्या मेच लुछ zer बेंड यादे मिखो अंछ South अच्छा बना अगर तो अर्व्यें अग्रभटने किया अच्छा.. यह ह मात्या वीजें हुष तुम हें भाग दूने अब लोग इसाताए? तिम गजैने मैंग Weekanın Megiskin जया बहुत राई जाते है और कभी कभी तर खुचार खुचारदे खूण भी निकलाते है निकल भी आयाया है और असुन तुचाराणी कि ज़रूरत है ये बोडी पॉलिशिंग ना बहुत ही खास है, खास कर विंटर में तो इसे जरूर करनी चाहिए, मैं पूद घर पर करती हूँ, जल्दी जदी दिखा दी हूँ सबस्क्राइब कर दो और साइट वाले घंटे को दबा के और जल्दी से सबस्क्राइब कर दो यार सबसे पहले स्टेप में मैं वाम वाटर से बोडी को वेट कर लूँगी, मतलब जहाँ पे आपको पॉलिशिंग करना है, उस एरिया को गरम पानी से अच्छे से धोलो या फिर आप नहा भी सकते हो, गरम पानी से स्किन को धोने से ना स्किन पोर्स ओपन हो जाते हैं, और फिर जो स्टेप्स हम आगे करेंगे, मतलब जो सारे इंग्रीडियंट्स आगे हम यूज करेंगे, वो सब ही अच्छे से स्किन के अंदर पेनिटरेट हो जाएगा, और भी बढ़िया मिलेगा, नहाने के तुरंद बाद ही टावल से स्किन को पोच लेना है, और फिर करना है ओईल मसाज, तो ओईल मसाज करने के लिए हमें एक स्पेशल ओईल बनाना है, जिसके लिए 1 टेबल स्पून ओलिव ओईल लेना है, और फिर इसमें डालना है 2-3 विट 15 मिनिट तक, ऐसे मसाज करने से स्किन में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाएगा, और कुलाजन पर्रक्शन बूस्ट होगा, विंटर में जो ड्राइफ लेकी स्किन प्राबलम होते हैं, वो इस ओईल से मसाज करने से ना कभी नहीं होगा, और स्किन बहुत ही सॉफ्ट बन ज लोड यानि गेहुका आटा लो, और फिर एट करो एक चम्मच औरेंज पील पाउडर, अब इसमें एक चम्मच ओली वोयल लो, ओली वोयल के बदले को कुना टॉयल भी ले सकते हो, और लास्ट में मिल्क यानि के दूद आट करके मिक्स कर लो अच्छे से, देखो कंसिस्ट बिलकुल ऐसा होगा, बस अब इसे बॉडी में अपलाई करो, और क्या रब करो सर्कुलर मोशन में, पर हलके हातों से रब करना, बॉडी पॉलिशिंग में स्क्रबिंग सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, और ये वाला स्क्रब बॉडी ब्राइटनिंग स्क्रब और पैक दोनों का काम करेगा, इससे स्किन को जंटली पास से 7 मिनिट तक स्क्रब करना है, ये स्क्रब ब्राइट के लिए भी बहुत खास है, वेडिंग सीजन चल रहा है, तो ब्राइट भी इसे ज़रू ट्राइ करना, ये सारे डेट स्किन को इलिमिनेट कर देगा, स्किन टोन को करेगा, टैन रिमूव करेगा, स्किन डिसकलरेशन को भी ट्रेट करेगा, मतलब कितने भी आपके स्किन प्राइट क्यों ना हो, वो सब इससे सॉल्ड हो जाएगा, और हाँ एक बात, इस स्क्रब को आप अपने फेस पे भी लगा सकते हो, बहुत ही बड़िया स्क्रब है य आई लो, और हाफ औरेंज जूस, यानी संत्रे का रस डालो, आहाहा, क्या मसाज क्रीम है, विंटर में ये वाला मसाज क्रीम ज़रू ट्राइ करना, अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद, इसे लेकर स्किन पे अपलाई करो, और फिर ऐसे हलके हातों से मसाज करो, देखो ये दोनों चीज ही स्कीन लाइटनिंग प्रॉपर्टीज से भड़ा है, और स्पेशल चीज तो है विटमन सी, जो ओरेंज में है, इस मसाज क्रीम से स्कीन टोन तो फियर बनते ही है, साथी टैन भी रिमूव हो जाता है, और अगर थोड़े बहुत डार्क स्पोर्ट्स भी है तो वो भी रिमूव हो जाएंगे, और हाँ, विंटर में मलाई बहुत ही इंपोर्टन्ट है स्कीन को मॉस्चुराइज और लाइटन बनाने के लिए, ये मसाज स्कीन में इतना ग्लो लाएगा जैसे नई दुलहन हो, बस 15 मिनिट तक ऐसे मसाज करने के बाद, हलके गुन- वैजलीन लो, फिर इसमें डालो एक चममच ग्लीसरीन, अब एक चममच ऑलीव उयल, और लास्ट में एक विटमिनी कैपसूल डालके बहुत ही एचे से मिक्स कर लो, देखो मिश्रन एकदम ऐसा बनाना पड़ेगा, आप ना इसे ज्यादा बनाकर स्टोर करके भी रख सकते अब क्या इसे लो और बोडी पे अपलाई करो, आप सोच रहे हो कि ये खास क्यूं है, देखो इसमें जो जो इंग्रीडियंट्स है ना वो सभी स्किन को अंदर से मॉस्चुराइज करता है, स्पेशली ग्लीसरीन और विटमिनी तो स्किन में एक नया चमक लाता है, अगर अब शॉट ड्रेस पहनते हो ना तो एक बार इसे जरूर लगा लेना, फिर देखना इसकी चमक, ये बहुत ही बड़िया मॉस्चुराइजर है, बस मॉस्चुराइजिंग कंप्लीट हो गया, अब पहले के स्किन में और अभी के स्किन में डिफरेंस देखो, और अगर तो कमेंट करके जरूर बताना, देखा बोडी में नेचुरली कितना शाइन आ गया है, अब अगर पार्टी में जाओगे तो सब यही पूचेंगे कि बोडी पॉलिशिंग का कितना चार्ज लिया, तो फ्रेंस, विंटर स्पेशल ये वाला बोडी पॉलिशिंग बहुत ही पहने घर बर जरूर ट्राय करना फिर आके कमेंट करना और विडियो को लाइक करना चलर को जरूर सब्सक्राइब करना जरूर सब्सक्राइब करना